गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम Hindi रीडर उन्मेष का सेकंड लेसन रीड करेंगे, Dhamak Dhamak ki Chaal. तो बातों बातों में बताया गया बेटा, सोचिए और बताइए कि बड़ों की बात हमें क्यों माननी चाहिए और हम ऐसा, अगर हम ऐसा नहीं करते तो उससे हमें क्या नुकसान होते हैं और कठिनाइयों के समय हमें हिम्मत से काम कैसे लेना चाहिए। तो चिंकी लोमड़ी कूदती हुई आई और पेड़ पर चढ़े बंदरों को देखने लगी। वे एक शाखा से दूसरी शाखा पर उछल कूद मचा रहे थे। जब बंदरों का खेल खत्म हुआ तो उनमें से एक लोमड़ी ने पूछा, अरे वह अपना ढोल कहाँ है? कौन कौन ढो, कौन कौन ढोल? बंदरों की समझ में नहीं आया। अरे भाई, वही जो खुद बजता रहता है, ढमक ढमक। मगर उसका नाम ढोल कब से हो गया? क्यों नाम बिगड़, बिगाड़ रही हो, क्यों नाम बिगाड़ रही हो उसका? एक बंदर ढमक ढमक का दोस्त था, इसलिए उसने नाराज होते हुए कहा, अरे नाम कहाँ बिगाड़ा? जब भी कोई अच्छा अवसर होता है तो ढोल बजाया जाता है कि नहीं? सब खूब नाचते गाते हैं कि नहीं? मेरी बात पर विश्वास ना हो तो गांव जाकर आदमियों से पूछ लो। वाह जी वाह, आदमियों से क्यों पूछें? वे तो पहले से ही हमारा नाम बिगाड़ते रहते हैं, हमें कितना बुरा लगता है, मगर क्या करें? बंदर बोले। तभी दूर से आवाज़ आई, सुनाई दी, ढमक ढमक ढमक। लो जी, शैतान का नाम लिया और हाजिर हो गया शैतान, कहते हुए लोमड़ी जोर से हंसी। तो बेटा आज ये एक पेज जो मैंने पेज नंबर ट्वेंटी आपको रीड करवाया है, आप इसको रीड करोगे और ये जो मैं आपको शब्दार्थ भेज रही हूँ, इसकी पिक भेजूंगी आपको मैं आज, वो, वो।